Hello friends, once again welcome and welcome back to you all on my YouTube channel. So friends, इस सेशन में भी हम Panjab University Chandigarh, चंडीगढ़ के कॉलेजेस और बाकी पंजाब हरियाणा के कॉलेजेस कवर कर रहे हैं। तो हर एक एडमिशन अपडेट आपको हमारे चैनल पर मिल रहा है। और इसके अलावा अगर आपको एडमिशन से रिलेटेड कोई क्वेरी होती है, कोई डाउट होता है या फिर एडमिशन और काउंसलिंग के टाइम पर आपको काउंसलिंग चाहिए तो आप लोगों को हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और आपके पिन कमेंट में आपको एक लिंक और कॉन्टैक्ट नंबर मिलेगा, उन पर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हो। आपसे बहुत कम चार्जेस पर ही आप लोगों को जो काउंसलिंग की डिटेल्स हैं वो प्रोवाइड करवाई जाएंगी और आपको गाइड किया जाएगा फॉर्म कैसे भरना है और उसकी पूरी प्रोसेस आपके course वाइज आपको समझाई जाएगी, आपके लिए कौन सा course बेस्ट रहेगा। सो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। इसके अलावा instagram पर भी आप आ सकते हैं। instagram पर हम लगातार बातचीत करते रहते हैं स्टोरीज़ में और क्यू एन ए चलता रहता है। और इसके अलावा हर एक पोस्ट जो है वो सबसे पहले मैं instagram पर पोस्ट करता हूँ। और instagram पर ही मेरी स्टोरीज़ में सबसे ज़्यादा जो क्वेश्चंस आ रहे थे वो थे कि भैया एडमिशन कब स्टार्ट होंगी, कब स्टार्ट होंगी, कब स्टार्ट होंगी। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको पूरा गाइड करूंगा कि Panjab University Chandigarh की एडमिशन फॉर्म कब आएंगे और कौन-कौन से कोर्सेज़ के फॉर्म ओपन है और कौन-कौन से कोर्सेज़ के फॉर्म जो है वो निकल चुके हैं या उनकी डेट जो है वो ख़त्म हो चुकी है, उनमें अब एडमिशन फॉर्म आप नहीं भर सकते। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सो, सबसे पहले तो आप लोगों की हम ऑफिशियल वेबसाइट पर चलते हैं Panjab University Chandigarh की, P U C H D dot A C dot in इनकी ऑफिशियल वेबसाइट है। और आप लोग अगर Panjab University में एडमिशन लेने वाले हो तो प्लीज़ मैं आप लोगों को रिकमेंड करूंगा कि आप इनकी वेबसाइट के हर एक पोर्शन को एक बार गो थ्रू ज़रूर कर लीजिएगा। इसके बाद बात करते हैं कि Panjab University तो काफ़ी बड़ी है, इसमें अलग-अलग डिपार्टमेंट्स हैं। और जैसा कि मैं आप लोगों को अपनी एक वीडियो में बता चुका हूं, जो कि ये वाली वीडियो है, मैं आप लोगों को अभी दिखा देता हूं कि कौन सी वीडियो की मैं बात कर रहा हूं, how to get admission Panjab University Chandigarh. तो इस वीडियो में मैं आप लोगों को काफ़ी डिटेल में बता चुका हूं कि अलग-अलग डिपार्टमेंट का एडमिशन प्रोसेस जो है वो अलग-अलग है। तो आप एक बार इस वीडियो को जा करके देखिएगा चैनल पर। तो अब 75 प्लस डिपार्टमेंट्स हैं यहाँ पर, हर डिपार्टमेंट में जो है वो एडमिशन का कुछ ना कुछ ओल-जोल होता है, कुछ ना कुछ अलग होता है। तो अब कौन से डिपार्टमेंट्स हैं वो भी देख लेते हैं। यहाँ पर arts, business management, central centres and facilities, और इसके अलावा यहाँ पर आपको multi faculty department, medical sciences department, pharmaceutical sciences, तो यहाँ पर आप लोगों को बहुत सारे डिपार्टमेंट और कॉलेजेस मिलेंगे। तो आज की इस वीडियो में अब हम बात कर लेते हैं कि कौन-कौन से कोर्सेज की एडमिशन के फॉर्म निकल चुके हैं। तो सबसे पहले तो मैं आप लोगों को बता दूं कि UILS यानी कि 5 ईयर लॉ के एडमिशन फॉर्म जो है वो बंद हो चुके हैं। चाहे आपकी BA LLB हो, BCom LLB हो, उनका एंट्रेंस भी हो चुका है और उनके जो रिजल्ट है वो भी आ चुका है। इसके बाद उन्होंने अब फॉर्म फिल करने हैं, वो फॉर्म फिल करने हैं उन्होंने U G law dot P U C H D की वेबसाइट पर एडमिशन फॉर्म। बट अगर आपने एंट्रेंस नहीं दिया है तो आप एडमिशन फॉर्म के लिए एलिजिबल नहीं हो।
इसके अलावा सेकंड जो फॉर्म बंद हो चुके हैं वो हैं आपके बीएससी के। बीएससी के फॉर्म बंद हो चुके हैं। pucet UG entrance exam होता है वो आपका फॉर्म बंद हो चुके हैं। जितने भी साइंसेज के डिपार्टमेंट में अंडर ग्रेजुएशन का जो फॉर्म है वो बंद हो चुके हैं। सो, इसके अलावा ये फोर ईयर BA का अभी शायद ओपन है या नहीं ये मेरे को ध्यान नहीं रहा है, इसके लिए आप वीडियो देख लीजिए जा कर के। वो अलग से इस बार BA बीएड का जो एडमिशन है वो हो चुका है। मैनेजमेंट के कोर्सेज का जो एक एंट्रेंस एग्ज़ाम है मैट, तो मैट दो, एंट्रेंस टेस्ट 2024, तो ये भी डेट जो है वो जा चुकी है और ये भी एंट्रेंस एग्ज़ाम हो चुका है, तो इसमें भी अब आप लोग एडमिशन नहीं ले सकते। अभी आप वेट कीजिए, हम बाकी धीरे धीरे सारे कोर्सेज पर आएंगे कि कौन कौन से जो है वो कोर्सेज हैं और कौन कौन से में आप लोग एडमिशन ले सकते हैं। सो आगे भी कोर्सेज होंगे, जैसे कि अब हम तीन चार कोर्सेज की बात कर चुके हैं। और मैनेजमेंट में मैं आपको MBA की बात बता दूं, MBA में अभी आप लोग सिर्फ एक कोर्स के लिए फॉर्म भर सकते हो और वो कोर्स कौन सा है वो मैं अभी आप लोगों को दिखा देता हूँ। वो कोर्सेज हैं pucet PG के सारे कोर्सेज, और MBA का एक कोर्स जो है वो pucet PG में यहाँ पर आता है अभी। सो यहाँ पर ये गलत वेबसाइट इन्होंने ओपन कर दी है, ये एक प्रमोशनल वेबसाइट है कॉलेज दुनिया की, बट CET PG की हम ऑफिशियल वेबसाइट ही ओपन करेंगे। और यहाँ पर twenty fourth May two thousand twenty four last date है। एक दो वीडियो में मैंने भी शायद ट्वेंटी फोर्थ अप्रैल बोल दी हो या ट्वेंटी फिफ्थ मई बोल दी हो, तो प्लीज़ आप लोग नोट कर लीजिए, ट्वेंटी फोर्थ ऑफ मई है। और यहाँ पर इंपॉर्टेंट डेट्स में जब आप जाओगे तो आप लोगों को पता चलेगा ट्वेंटी फोर्थ ऑफ मई है और उसके बाद फीस डिपॉजिट की है और पंद्रह और सोलह को इनका एंट्रेंस एग्ज़ाम है। सो, इनके एंट्रेंस एग्जाम के बा-, बाद अब आप लोगों के क्वेश्चन होगा कि डेट्स तो आपने बता दी कौन कौन से कोर्सेज हैं, तो कोर्सेज कौन कौन से हैं इसके लिए मैंने अलग से वीडियो भी बना रखी है कि कौन कौन से विदाउट एंट्रेंस है, कौन से एंट्रेंस के अलावा है। इसके अलावा आप जब प्रोस्पेक्टस पर क्लिक करोगे तो उसमें आप लोगों को नीचे जब स्क्रॉल करोगे तो आपको सारे कोर्सेज दिख जाएंगे कौन कौन से एंट्रेंस एग्जाम के बेस पर हैं। बट अभी pucet PG देने के बाद जब आप पंद्रह और सोलह तारीख को pucet PG दोगे और इसके अलावा आप लोगों के जब रिजल्ट आएंगे पंद्रह सात दो हज़ार चौबीस को, तो ये जब पंद्रह जुलाई के आसपास आपके रिजल्ट आएंगे तब आप लोगों को दोबारा से फॉर्म भरना पड़ेगा। अब फॉर्म, ये एंट्रेंस का फॉर्म है, इसके बाद आपको एडमिशन का फॉर्म भरना पड़ेगा। तो वो एडमिशन का फॉर्म आपका भरा जाएगा online admission dot P U C H D dot A C dot in पर। तो इन्होंने यहाँ पर ओपन नहीं करी है, ये वेबसाइट में इनके लगातार प्रॉब्लम है, तो I don't know ये किस वजह से है। तो online admission dot P U C H D dot A C dot in, तो जब ये वेबसाइट आप सर्च करोगे तो उस वेबसाइट पर जा करके आप लोगों को फॉर्म भरना है। और इस वेबसाइट पर जो फॉर्म है वो अभी ओपन नहीं हुए हैं, तो इस वेबसाइट को अभी ओपन नहीं किया गया है और इस वेबसाइट पर जब भी आपके फॉर्म आएंगे तब मैं आप लोगों को इन्फॉर्म कर दूंगा। और इसी वेबसाइट से आपके सारे जिन्होंने एंट्रेंस pucet PG दिया है वो होगा, और जिन लोगों ने एंट्रेंस नहीं दिया यानी कि जो कोर्सेज मेरिट बेस पर हैं, जैसे कि MA पॉलिटिकल साइंस है, साइकोलॉजी है, सोशियोलॉजी है, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन है, या और भी बहुत सारे MA के कोर्सेज हैं जो एंट्रेंस के बेस पर नहीं है, उनको भी सेम एडमिशन फॉर्म भरना है। बस उनको एंट्रेंस का अपनी डिटेल्स नहीं भरनी क्योंकि उन्होंने एंट्रेंस नहीं दिया, उस course में एंट्रेंस के बिना ही एडमिशन होती है। अब आगे बात कर लेते हैं हम जो BA BCom वालों के और जो फोर ईयर इंटीग्रेटेड BA है उसके बारे में। तो U G admission dot P U C S D dot A C dot in, तो यहाँ पर हम जाते हैं और ये देखिए यहाँ पर आपको 2000 ये online admission for under graduation courses, तो ये आप लोगों की ऑफिशियल वेबसाइट है। ये बार बार वेबसाइट से सीधा आपको रीडायरेक्ट करके मेन वेबसाइट पर ला करके खड़ा कर देता है, बट अभी जब ये आपके फॉर्म ओपन होंगे तो आप लोगों की ये सारी वेबसाइट अच्छे से दोबारा से काम करेंगी। सो ये देखिए अभी इन वेबसाइट्स पर काम चल रहा है क्योंकि दोबारा से स्टार्ट करनी है। यहाँ पर आप लोगों को डिपार्टमेंट और कोर्सेज सेलेक्ट करने हैं कि कौन-कौन से कोर्सेज यहाँ पर आप लोगों को अंडर ग्रेजुएशन लेवल के मिल सकते हैं। तो इसके लिए U G admission dot P U C H D dot A C dot in और इस पर आप चार पांच कोर्सेज हैं जिनके लिए अप्लाई कर सकते हो BA BCom. अब इनकी टेंटेटिव डेट क्या हो सकती है इसकी, तो जो pucet PG वाली एडमिशन की डेट्स हैं वो तो मैंने आपको बता दी कि पंद्रह जुलाई तक फॉर्म आएंगे आपके, पंद्रह जुलाई के बाद फॉर्म आएंगे। उससे पहले भी ओपन कर देते हैं, पंद्रह जुलाई से पहले पाँच सात दिन पहले ओपन कर देंगे ताकि जो स्टूडेंट्स हैं वो आसानी से अपना रजिस्ट्रेशन करें और जैसे ही उनका pucet PG का रिजल्ट आए उसके बाद वो अपना रिजल्ट की डिटेल भर के फाइनल फॉर्म को लॉक कर दें, और जिन जो मेरिट बेस पर है वो ऑलरेडी अपने फॉर्म को लॉक कर दें ताकि उसके बाद उन्हें एडमिशन प्रोसेस में कम टाइम लगे। और यूजी वालों की बात करूं तो यूजी वालों का फाइनल फॉर्म की अगर मैं टेंटेटिव डेट बात करूं तो आपका जून के फर्स्ट वीक तक फॉर्म फाइनल है कि आ ही जाएंगे, उससे पहले भी आ सकते हैं बट जून के फर्स्ट वीक में आपके आ जाएंगे। यहाँ पर मल्टी फैकल्टी डिपार्टमेंट में जब आप सबमिट ये चेक करोगे तो यहाँ पर आपको BA और BCom मिलेगा। यहाँ पर आप डिपार्टमेंट वाइज ही सर्च कर सकते हो, तो ये BA और BCom आपको course मिलेगा। इसके अलावा यहाँ पर आपको BA इकोनॉमिक्स ऑनर्स जो है वो है, और जो लैंग्वेज के कोर्सेज हैं वो भी होंगे। फैकल्टी ऑफ आर्ट्स में यहाँ पर आप लोगों के अलग अलग डिपार्टमेंट्स आएंगे, उनके भी कुछ कोर्सेज यहाँ पर होंगे, जैसे कि ये आइसर का है तो ये BA five year integrated हो गया, और इसके अलावा इकोनॉमिक्स का है, BA इकोनॉमिक्स है, और ये इनके सर्टिफिकेट कोर्सेज हैं। तो ये सारे बेस्ड ऑन मेरिट हैं, इनके फॉर्म जून के फर्स्ट वीक में आ सकते हैं, उससे पहले भी आ सकते हैं, बट टेंटेटिव मैं आपको बता देता हूँ लास्ट जून के फर्स्ट वीक में है। अब अगली वीडियो में हम डॉक्यूमेंट की बात कर लेंगे कि डॉक्यूमेंट कौन-कौन से चाहिए होते हैं। और हाँ दोस्तों, कोई भी अपडेट हो मैं आपको सबसे पहले instagram पर प्रोवाइड कराता हूँ, तो instagram आप लोग फॉलो कर लीजिए at the rate RJ SHUBHAM Chandel handle. YouTube तो आप लोगों ने होपफुली सब्सक्राइब कर ही लिया होगा, अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और वीडियोज़ को शेयर कीजिए अपने सारे दोस्तों के साथ, ताकि मैं भी मोटिवेट रहूँ ऐसी और वीडियोज़ आप लोगों के लिए टाइम टू टाइम लेकर के आने के लिए। सो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, अगर आपको चाहिए कि हाँ आपको कोई पर्सनली गाइड करे तो उस लिंक पर जाकर के आप क्लिक करके अपना फॉर्म जो है वो फिलअप कर सकते हो। उसके बाद आपको पर्सनली सारी गाइडेंस मिल जाएंगी। Thank you so much for watching, see you soon in another video.